दोस्तों, लखनऊ के इकाना स्टेडियम पर चल रहे लखनऊ और मुंबई के बीच खेले जा रहे मुकाबले को अगर मुंबई जीतने में कामयाब रहती तो उनका Playoff का रास्ता साफ हो जाता और वो Playoff में जाने वाली दूसरी टीम बन जाती। मगर इस मुकाबले में मिली हार के बाद अब मुंबई के ऊपर एक बार फिर से आईपीएल के Playoff के बाहर होने का खतरा मंडरा रहा है। लेकिन अभी भी मुंबई Playoff के रेस से बाहर नहीं हुई है। ऐसे में इस वीडियो के जरिए हम आपको वह समीकरण बताने का प्रयास करेंगे जिसके तहत मुंबई Playoff के लिए क्वालिफाई कर सकती है। तो अगर आप भी मुंबई के फैन हैं और ये जानना चाहते हैं कि मुंबई यहां से Playoff में कैसे क्वालिफाई करेगी तो इस वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिए। दोस्तों, आपको बता दें, आज के मुकाबले में हार के बाद से मुंबई एक बार फिर से चौथे स्थान पर आ गई है और अब यहां से मुंबई का सिर्फ एक मुकाबला बचा है जो कि हैदराबाद के साथ वानखेड़े स्टेडियम में खेलेगी। और अगर इस मुकाबले के बारे में किसी भी क्रिकेट विशेषज्ञ से तो पूछें तो वो ये जरूर बताएगी कि वानखेड़े पर मुंबई को हराना कितना मुश्किल है। ऐसे में ये मानकर चला जा रहा है कि मुंबई अपना आखिरी मुकाबला आसानी से जीतने में कामयाब रहेगी और अगर मुंबई ऐसा करने में कामयाब हो जाती है तो 16 अंकों तक पहुंच जाएगी। लेकिन 16 अंक से मुंबई का काम बनता नजर नहीं आ रहा है क्योंकि अंक तालिका पर अभी भी मुंबई का नेट रन रेट निगेटिव में चल रहा है। ऐसे में मुंबई को सीधा चुनौती पंजाब और बेंगलुरु की टीम से मिलेगी जिनके अभी भी दो मुकाबले बचे हैं और अगर ये दोनों टीम इन दोनों मुकाबले को जीतने में कामयाब रहती हैं तो इन दोनों टीमों के भी अंक तालिका पर 16 अंक हो जाएंगे। ऐसे में तीनों टीमों के नेट रन रेट ये तय करेंगी कि कौन सी टीम Playoff के लिए क्वालिफाई कर रही है। तो दोस्तों, ऐसे में अगर मुंबई Playoff के लिए क्वालिफाई करना चाहती है तो अगले मुकाबले में हैदराबाद को काफी बड़े मार्जिन से हराना पड़ेगा। ये तो हो गई वो बात जो मुंबई के हाथ में है और अगर ऐसा करने में मुंबई कामयाब हो जाती है तो कहीं उनका चांस बन सकता है। अब बात कर लेते हैं उन समीकरणों की जिससे कि मुंबई Playoff के लिए क्वालिफाई कर सकती है। तो दोस्तों, आपको बता दें कि अपने बाकी बचे दो मुकाबलों में से अगर पंजाब और बेंगलुरु की टीम एक एक मुकाबला हार जाती है तो ऐसे में ये दोनों टीमें सिर्फ 14 अंक तक पहुंचने में कामयाब हो सकेंगी और यहां से मुंबई का Playoff का रास्ता साफ हो जाएगा। वहीं दूसरा समीकरण जो मुंबई इंडियंस को Playoff में ले जा सकता है वो ये है कि अगर अपने आखिरी मुकाबले में जीतने में नाकामयाब रहे और मुंबई अपना आखिरी मुकाबला हैदराबाद के खिलाफ जीत जाए तो फिर ऐसे में लखनऊ सिर्फ 15 अंकों तक पहुंचने में कामयाब हो सकेगी। वहीं मुंबई 16 अंकों तक आराम से पहुंच जाएगी और ऐसे में एक बार फिर मुंबई का Playoff में जाने का चांस बन जाएगा। लेकिन इस समीकरण में मुंबई को सबसे ज्यादा इस बात पर ध्यान देना होगा कि उनका अगला मुकाबला हैदराबाद के खिलाफ है, उसको मुंबई बड़े मार्जिन से जीते और अपने नेट रन रेट में सुधार करे, नहीं तो फिर पंजाब और बेंगलुरु 16 अंकों के साथ क्वालिफाई करेगी। ऐसे में मुंबई के फैंस यही उम्मीद कर रहे होंगे कि मुंबई अपना आखिरी मुकाबला बड़े मार्जिन से जीते और पंजाब, बेंगलुरु और लखनऊ में से कोई भी टीम अपनी बाकी बचे मुकाबले को जीतने में कामयाब ना हो, ताकि मुंबई Playoff में क्वालिफाई करने में सफल हो सके। वहीं तीसरा समीकरण जो मुंबई को Playoff के लिए क्वालिफाई करवा सकती है वो ये है कि अगर अपने आखिरी मुकाबले में चेन्नई सुपर किंग्स दिल्ली से हार जाए तो ऐसे में भी मुंबई के 16 अंकों के साथ Playoff में जाने का चांस बनता दिख रहा है, क्योंकि आपको बता दें अभी चेन्नई के 15 अंक हैं और यहां से उनके सिर्फ एक ही मुकाबले बचे हैं जो कि दिल्ली के साथ उनके होम ग्राउंड पर चेन्नई को खेलना है। ऐसे में अगर दिल्ली ये मुकाबला जीतने में कामयाब रहती है तो फिर मुंबई आराम से Playoff में क्वालिफाई कर सकती है। तो दोस्तों, हमारे हिसाब से ये तीन समीकरण हैं जिनसे मुंबई का Playoff का रास्ता खुलता नजर आ रहा है। ऐसे में आपको क्या लगता है सबसे ज्यादा चांस किस समीकरण के बनने का है? हमें अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें। वहीं इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।